कर महराज सरकार ने एक बार फिर से कह दिया कि किसी भी हालत में ये केस CBI को नहीं जा सकता है अब इस पर जो है डॉक्टर स्वामी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है उन्होंने सुप्रीम कोड और बॉंबे हाई कोड को एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट की है अपील की है क्या कहना है डॉक्टर स्वामी का मैं हीना कुमावत आपको फिल्म विंडो पर बताऊंगी दरसल कल उद्धव अनल देश्मुक ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा हम किसी भी हालत में यह केस CBI को नहीं जाने देंगे इस तरह का जब उन्होंने बयान दिया उसके बाद जो है डॉक्टर स्वामी ने आद लिखा उद्धव कैबिनेट नहीं जाती है कि यह जो है CBI को केस्ट है उसकी पर्मिशन वो नहीं देगी ऐसा क्लियर किया है The High Court and Supreme Court can overrule that and direct CBI inquiry वो कहते है कि High Court and Supreme Court जो है इसको ओवरूल करके CBI inquiry दे सकता है I did that in Tamil Nadu when a dominant cast through police rampage the 100% scheduled cast village CMJJ had opposed it तो उन्होंने का इससे पहले भी हो चुका है तो इसमें अब Supreme Court और High Court को जो है पूलिस जो है वो चाती है इसमें CBI हो क्योंकि सुशान का केस काफी High Profile केस है और उन पर जो है काफी Overload आ रहा है इस पूरे केस को लेकर हाला कि डॉक्टर स्वामे इस बात को पहले भी Clear कर चुके हैं कि वो कई आला अधिकारियों के आला अफसरों के टच में है और वो लगातार जो है यह कहते भी है कि उद्धव को भी कभी problem नहीं है लेकिन जो कटबंधन की सरकार है उसके चलते जो है वो CBI की जांच के order नहीं दे पा रहा है आगे वो लिखते हैं Mumbai Police thinks FIR stands for final information report not first information report as per criminal procedure code so to register the FIR the Mumbai Police is waiting for all the information to come in इस Mumbai Police following M3 prepared CRPC तो कही न कहीं उन्होंने Mumbai Police को फिर से एक बाद ये बात कही है कि क्या आपको कानून की समझ नहीं है क्या और साथ ही उन्होंने ये भी बड़ी बात कही है कि इसमें CBI जांच के लिए अब Supreme Court और Bombay High Court को इंटरफेर करना होगा तो जो लोग ये बात सोच रहे हैं कि महराज सरकार ने अगर बोल दिया है कि CBI में नहीं जा सकता तो ऐसा नहीं है इसी के लिए उन्होंने ये बात लिखी है कि इससे पहले तमिल नाडू में भी CM ने मना कर दिया था लेकिन उसके बावजूद जो है उस केस में CBI जांच होई थी तो Supreme Court और Bombay High Court जो है जब भी चाहे इसको overrule करके CBI जांच के ओडर दे सकती है